Hello dear students, welcome to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कि आपके लिए लेकर आता है क्वालिटी कंटेंट, वो भी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। तो मैं अभिनव सिंह राठौर स्वागत करता हूं आप सभी का फिर से इस पर्टिकुलर Video में, जहां हम बात करने वाले हैं Geography के नेक्स्ट चैप्टर, जी हां chapter number 5 natural vegetation and wildlife के बारे में। यहां पे आपको जो चैप्टर है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक तो ऑफकोर्स सी बात है कैसा हो गया आपका Vegetation और एक Wildlife. मेनली इंपॉर्टेंट यहाँ पे कौन सा है, ये आपका Vegetation पार्ट है, ठीक है। Wildlife के बारे में भी यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट चीजें दी गई हैं, बट कहीं ना कहीं Wildlife से जो रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे आपके, वो कहीं ना कहीं आप क्या कर सकते हो, बाकी पुरानी क्लासेस में पढ़ चुके हो, उसको आप आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको नई चीजें क्या देखने को मिलेगी, आपका vegetation, different types of vegetation कहाँ पाई जाएगी, उसके कौन कौन से इंपॉर्टेंट फीचर्स होंगे, कौन कौन से इंपॉर्टेंट ट्रीज होंगे, ये यहाँ पे पढ़ना काफी जरूरी है। साथ साथ में इनको इन्फ्लुएंस करने वाले फैक्टर्स जैसे कि क्लाइमेटिक फैक्टर्स और फिजिकल फैक्टर्स, ये भी आपको साथ में बताए जाएंगे। कुछ नई डेफिनेशंस देखने को मिलेंगी, जैसे Vegetation क्या होती है, Natural Vegetation क्या होती है और वर्जिन Vegetation क्या होती है। इन सभी के साथ साथ जो है पूरा चैप्टर क्या करेंगे हम, कंप्राइज करेंगे इस पर्टिकुलर सिर्फ एक सिंगल शॉट रिवीजन Video में। चलिए without any kind of further wait सबसे पहले चालू करते हैं कुछ ऐसी पर्टिकुलर डेफिनेशंस के साथ साथ में एक इंट्रोडक्शन देते हैं आपको इंडिया, इंडिया का in aspect of wildlife and vegetation. जब हम इंडिया की बात करते हैं तो it is one of the 12 mega biodiversity country of the world. Biodiversity यहाँ पे समझो शब्द क्या है, बायो का मतलब हो गया जीवन, ऑफकोर्स सी बात है। डाइवर्सिटी का मतलब हो गया एक स्पेस में कितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप की स्पीसीज आप अकोमोडेट कर सकते हो। डाइवर्सिटी का मतलब क्वांटिटी से बिल्कुल नहीं है, but number of different species से। फॉर इंस्टेंस अगर मेरे पास ये एरिया है जो कि 100 स्क्वायर किलोमीटर का है, यहाँ पे अगर मेरे पास 1000 स्पीसीज हैं, कितनी है, 1000 स्पीसीज हैं, तो मैं क्या कह सकता हूं, इसको एक डाइवर्सिफाइड कर सकता हूं। वहीं एक मेरे पास अगेन एक एरिया है जो कि 100 की जगह 1000 स्क्वायर किलोमीटर का है, बट यहां पे मेरे पास सिर्फ 10 स्पीसीज हैं, पूरी की पूरी उसमें 10 स्पीसीज टाइप ऑफ प्लांट्स ले लीजिए या एनिमल्स ले लीजिए, बस इतने ही हैं। तो मैं इसको डाइवर्सिटी नहीं कहूंगा कंपेयर टू ये छोटा एरिया, ठीक है। भले ही अब यहाँ पे आप मेरे को हजार में आप कह सकते हो, अगर 10,000 स्पीसीज होती तो एक बात कह सकते हैं कि हम डाइवर्सिटी, तो it is about different kind of species, तभी हम उसको कहेंगे क्या, बायोडाइवर्सिटी। अबाउट 47,000 प्लांट ऑफ प्लांट स्पीसीज पाई जाती हैं इंडिया में, ठीक है, और जो कि वर्ल्ड में फोर्थ है और एशिया में, सॉरी फोर्थ है in Asia in diversity of plants. वहीं पे वर्ल्ड प्लेस में क्या करता है, 10th place को ऑक्यूपाई करता है। 15,000 के आसपास हमारे पास क्या है, फ्लावरिंग प्लांट्स पाए जाते हैं, स्पीसीज पाई जाती हैं, जो कि पूरे वर्ल्ड का 6% है, ठीक है, world 6% of total flowering plants. India has also approximately 90,000 species of animals as well as, as a rich variety of fish and its fresh and marine waters. तो हमारे यहाँ पे क्या है, लैंड ऑफ डाइवर्सिटी है। साथ साथ लैंड ऑफ डाइवर्सिटी के साथ होने के उसमें क्या होता है, हमारे पास Wildlife और Vegetation में भी काफी डाइवर्सिटी पाई जाती है।
Natural Vegetation समझो क्या है, ठीक है। Natural vegetation refers to a plant community which has grown naturally without human aid, ठीक है, मतलब बिना किसी ह्यूमन के एड से, मतलब आप क्या कर रहे हैं, प्लांटेशन नहीं कर रहे हैं, आप किसी टाइप से बीज स्प्रेड नहीं कर रहे हैं, आपका उस प्लांट के ग्रोथ में जीरो कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। ऐसी Vegetation को हम क्या बोलते हैं, Natural Vegetation बोलते हैं, ठीक है। Vegetation एक ऐसा शब्द हुआ जो कि रिफर करेगा पूरी की पूरी किसको, प्लांट स्पीसीज को in a particular area. Natural vegetation क्या करेगा, ऐसे प्लांट्स को कंसिडर करेगा उस पर्टिकुलर एरिया में जहां पे ह्यूमन इंटरैक्शन की बात करी जाए या ह्यूमन कंट्रीब्यूशन की बात करी जाए तो वो जीरो है, ठीक है। वहीं जब हम क्या बोलते हैं, that has been left undisturbed by humans, ठीक है। Natural Vegetation में हम क्या बोल रहे हैं कि भाई इनका ग्रोथ में ह्यूमंस का कोई लेना देना नहीं है, बट अगर ह्यूमन का इंटरेक्शन है तो वो चलेगा। इंटरेक्शन जैसे मतलब भाई पास ऑन हो रहे हैं, वहां से कुछ कलेक्ट कर रहे हैं, फूल पत्तियां तोड़ रहे हैं, ग्रेजिंग करवा रहे हैं, ठीक है, ये क्या होता है, ये Natural Vegetation में it is allowed. But वहीं अगर जब हम बात करते हैं ह्यूमन का जीरो इंटरेक्शन होता है इस Natural Vegetation में, तब हम उसको क्या बोल देते हैं, वर्जिन Vegetation बोल देते हैं। फॉर एग्जाम्पल अमेज़न के रेन फॉरेस्ट जो होते हैं काफी जो डीप के जंगल के अंदर पाए जाते हैं, वैसे Vegetation को हम क्या कह सकते हैं, वर्जिन Vegetation कह सकते हैं, जहां पे इंसान मतलब बिल्कुल जाता ही नहीं है। These forest are literally untouched by human, ठीक है। तो virgin vegetation which are purely Indian are known as endemic और इंडिजीनियस स्पीशीज। इंडिया में पाई जाने वाली ऐसी वर्जिन Vegetation को हम क्या बोलते हैं, एंडेमिक बोलते हैं या इंडिजीनियस स्पीशीज बोलते हैं। वहीं बाहर के से लाई जाने वाली जो स्पीसीज है, ठीक है, हम उनको क्या बोलते हैं, एग्जॉटिक प्लांट्स बोलते हैं, ठीक है, एग्जॉटिक प्लांट्स, ठीक है। But those which have come from outside India are termed at, uh, termed as exotic plants. बात करते हैं टर्म फ्लोरा के बारे में। It is used to denote flowers, uh, sorry plants, ठीक है, ऑफ अ पर्टिकुलर रीजन और पीरियड, ठीक है। पीरियड्स का मतलब यहाँ पे यह है टाइम फ्रेम की बात है, ईपॉक्स हो जाती हैं, सेंचुरीज हो जाती हैं आपकी, जैसे प्लिस्टोसोनिक एरा हो गया, सीनेजोइक एरा हो गया, जुरासिक पीरियड हो गया, है ना। इस टाइप के जो हम बात करते हैं इन, इन एरा के जो हैं प्लांट्स के हमको फॉसिल मिलते हैं, ठीक है, तो इनको भी हम फ्लोरा ही बोलते हैं, बट एक of particular time period. Similarly fauna word जो है वो हम किसके लिए यूज करते हैं, एनिमल्स के लिए यूज होता है। चलिए, diversity in flora and fauna kingdom is due to the following factors. तो हम देखते हैं सबसे पहले कि आपके रिलीफ फैक्टर्स क्या क्या हैं, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं, ये अफेक्ट करेंगे आपकी किसको, डाइवर्सिटी को। सबसे पहले लैंड। लैंड क्या होता है, आपका एक बेस प्रोवाइड करता है, किस टाइप का लैंड है, किस टाइप की टोपोग्राफी है, क्या वो माउंटेन है, क्या वो प्लेन है, ठीक है, इस पर डिपेंड करेगा वहाँ की Vegetation और आपके फौना। तो affects the natural vegetation directly and indirectly. Land influences the type of vegetation, ठीक है, क्या करेगा ये इन्फ्लुएंस, टाइप ऑफ Vegetation को इन्फ्लुएंस करेगा। फर्टाइल लैंड की बात करते हैं जनरली, तो ये क्लियर कर दिया जाता है किस चीज के लिए, एग्रीकल्चर के लिए। अनड्यूलेटिंग और रफ टेरेन की बात करते हैं तो यहाँ पे ग्रासलैंड और हमको वुडलैंड देखने को मिल जाता है, ठीक है, and give shelter to variety of wildlife, of course की बात है, केव्स वगैरह की बात यहाँ पे हो रही है।
नेक्स्ट बात करते हैं हम किसके बारे में, आपके सॉइल के बारे में। तो सॉइल क्या करता है कि सॉइल वैरी ओवर स्पेस, ठीक है, and provides the basis for different type of vegetation. जाहिर सी बात है भाई, अलूवियल सॉइल में आपके पास डिफरेंट टाइप की क्या होगी, vegetation ग्रो होगी। वहीं आपकी जब बात करते हैं हम मार्शी सॉइल में मैंग्रोव्स होंगे, है ना। सिमिलरली तो सॉइल क्या करेगा, बेस प्रोवाइड करेगा किस चीज़ का, vegetation का। बात करते हैं हम क्लाइमेटिक फैक्टर्स के बारे में, ठीक है। सबसे पहला क्लाइमेटिक फैक्टर आ जाता है टेम्परेचर, ठीक है। The character and the extent of vegetation are mainly determined by temperature along with humidity in air, precipita-, precipitation and soil. ये तीन चार जो फैक्टर्स होते हैं क्लाइमेटिक के, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं किसी एक टाइप के, आप कह सकते हैं vegetation को डिटरमाइन करने में। लाइक फॉर इंस्टेंस, जब हम बात करते हैं आपके, अ, इक्वेटोरियल रीजन के बारे में, वहां पे हम क्या देखते हैं, हाई टेम्परेचर देखते हैं और साथ-साथ में हम वहां पे कन्वेक्शनल रेनफॉल भी देखते हैं। तो जनरली इस रीजन के आसपास हमको क्या देखने को मिल जाता है, एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिल जाता है। Fall in temperature affects the type of vegetation. भाई जैसे कि हम जब बात करते हैं, जैसे हम ऑल्टीट्यूड गेन करते हैं, वहां पे हम क्या देखते हैं, लोगों के फिजिकल फीचर्स में भी डिफरेंस देखते हैं। फॉर इंस्टेंस अगर मैं यहाँ से बात करूँ हिमालय या नेपाल जाने की बात करूँ, तो वहाँ के लोगों का शरीर कैसा होता है, थोड़ा गठीला सा होता है और हाइट कम होती है। क्यों? क्योंकि वहाँ की क्लाइमेटिक फीचर्स आप कह सकते हैं ऑल्टीट्यूड के साथ साथ उसके ऑफकोर्स की बात है टेम्परेचर का भी काफ़ी इफेक्ट होता है। वहीं जब हम एनिमल्स की बात करते हैं वहाँ पे, तो हमको ज़्यादा कैसे एनिमल्स देखने को मिलते हैं, जो शॉर्ट हाइटेड होते हैं और उनका फर कोट मोटा होता है, है ना। सिमिलरली प्लांट्स के साथ भी ये चीज़ होती है। जो क्लाइमेट है आपका, जो टेम्परेचर है, जो आपकी क्या बोलते हैं डिग्रीज वगैरह जो बढ़ रही हैं, कम हो रही हैं, उसका फ़र्क भी हमको किस पे देखने को मिलता है, प्लांट्स पे देखने को मिलता है। तो जैसे जैसे हम हाई ऑल्टीट्यूड गेन करते जाएंगे तो एक टाइप एक टाइम पे क्या होगा, अबव 3600 मीटर्स हमको सिर्फ ग्रासलैंड ही देखने को मिलेगा, पेड़ वहां पे देखने को बहुत मुश्किल से मिलते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ अभी जो है माउंटेन फॉरेस्ट जब हम पढ़ेंगे तो हम समझेंगे कि कैसे कैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ हम क्या कर सकते हैं, उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं प्लांट्स को, ठीक है। And its growth and changes from tropical to sub tropical temperate and alpine vegetation. चलिए temperature characteristic of vegetation zone. तो vegetation जोन की बात करते हैं तो हमारे पास चार आते हैं, ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट और अल्पाइन, ठीक है। कहाँ कहाँ पाए जाते हैं ये, अबव 24 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहेगा यहाँ पे, ठीक है। ट्रॉपिकल में 17 से 24 रहेगा सब ट्रॉपिकल में, टेम्परेट में रहेगा 7 से 17 डिग्री का, ठीक है, और बिलो 7 डिग्री अल्पाइन ग्रासलैंड हमको मिलने को मिल जाएंगे, ठीक है। टेम्परेचर इन जनवरी की बात करते हैं या फिर रिमार्क्स, तो यहाँ पे देखो ट्रॉपिकल की जब बात करते हैं तो यहाँ पे रिमार्क इंपॉर्टेंट है, फ्रॉस्ट कहीं नहीं पड़ती, ठीक है, फ्रॉस्ट बिल्कुल नहीं पड़ती कहाँ पे, ट्रॉपिकल में, ठीक है। जब हम बात करते हैं सब ट्रॉपिकल के बारे में तो फ्रॉस्ट इज वेरी रेयर, ठीक है, है ना। और जब हम टेम्परेट पे आते हैं तो फ्रॉस्ट के साथ साथ हमको कुछ स्नो देखने को मिल जाती है, और अल्पाइन में हमको फ्रॉस्ट के बिना जो है बेसिकली हमको स्लो, स्नो ही देखने को मिलती है।
चलो अब देखते हैं कुछ ऐसे फैक्टर्स भी जो कि इफेक्ट करेंगे किसको, आपकी Vegetation को। तो आता है फोटो पीरियड। फोटो पीरियड का मतलब है सनलाइट। अगर एक पर्टिकुलर प्लांट को ज़्यादा सनलाइट मिलेगी तो वो उस हिसाब से फोटोसिंथेसिस कर सकता है। वहीं अगर कम सनलाइट मिलेगी तो फोटोसिंथेसिस कम होगा। फोटोसिंथेसिस बेसिकली हो क्या रहा है कि प्लांट अपना खाना खुद प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो अगर ज़्यादा खाना प्रोड्यूस करेगा तो यहाँ पे ऑफकोर्स ये बात है ग्रोथ पे जो है इफेक्ट पड़ जाता है। तो लैटिट्यूड के हिसाब से हम क्या करते हैं, लैटिट्यूड और ऑल्टीट्यूड के हिसाब से ये फोटो पीरियड जो है सनलाइट का ये डिफर कर जाता है। लैटिट्यूड की बात करते हैं तो जैसे जैसे हम अगर ऊपर जाते जाएंगे तो सन की रेज जो है उनकी इंटेंसिटी कम होती जाएगी। वही जब हम ऑल्टीट्यूड की बात करते हैं तो ऑफकोर्स ये बात है वहाँ पे भी सन की रेस का इफेक्ट पड़ता ही है, ठीक है। तो it, the variation in duration of sunlight at different places is due to differences altitude, latitude, season and duration of the day. Due to longer duration of sunlight tree grow faster in summer. Precipitation की बात करते हैं, रेनफॉल की बात करते हैं, तो हैवी एरिया जो है प्रेसिपिटेशन बेसिकली किसको अफेक्ट करेगा, डेंस, डेंसिटी को, डेंसिटी ऑफ फॉरेस्ट को अफेक्ट करेगा क्या आपका प्रेसिपिटेशन। ऐसा एरिया जहां पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है वहां पे हमको ज्यादा डेंस फॉरेस्ट देखने को मिलता है। वहीं एक ऐसा एरिया जहां पे 70 सेंटीमीटर से नीचे की रेनफॉल हो रही है वहां पे हमको थोड़ा जो फॉरेस्ट है वो स्कैटर्ड वे में देखने को मिलता है। वहीं जब हम बात करते हैं बिलो 50 सेंटीमीटर, जैसे कि हमारा डेजर्ट ऑफ राजस्थान, वहां पे हमको ऑफकोर्स ये बात है जो Vegetation है काफी रेयरली देखने को मिलती है। चलिए अब देखते हैं अपन importance of vegetation for human, ठीक है। Natural Vegetation की बात कर रहे हैं, importance of vegetation for human के, तो फॉरेस्ट ऑफकोर्स ये बात है रिन्यूएबल रिसोर्स है, ठीक है, and play an major role in enhancing the quality of environment of course, ठीक है भाई, बार पेड़ों की वजह से तो बारिश का एक जो फैक्टर है वो आता है। They modify the local climate, control soil erosion, regulate stream flow, support a variety of industries, provide livelihood for many communities, है ना, एंड पैनोरामिक और scenic view of the for their recreation. The control, they control wind force and temperature and causes rain. They provide humus to the soil and shelter to the wildlife. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं फॉरेस्ट हमारे लिए। देखो जेनरिक आंसर है यहाँ पे, अगर आपसे ये पूछा जाए तो एक्सप्लेन the, यहाँ पे दो टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। एक तो पूछा जाएगा explain the role of forest, तो इन तीन पॉइंट के आप पांच पॉइंट बना के प्रेजेंट करेंगे, या फिर what is the importance of forest, यहाँ पे भी आप क्या करेंगे सेम आंसर प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो रोल इंपॉर्टेंस जो हो गए, ये दो टाइप के क्वेश्चन फॉर्म हो सकते हैं इस पर्टिकुलर आपके पैराग्राफ से। चलिए अब आते हैं बेसिकली हम टाइप ऑफ Vegetation पे। हमको देखने को मिलता है ट्रॉपिकल एवरग्रीन, है ना। तो देखो एवरग्रीन समझो क्या है, एवरग्रीन और डेसिडियस, ये दो टाइप के जो, अ, फॉरेस्ट हैं, यहाँ पे कई बार थोड़ा कंफ्यूजन होता है। एवरग्रीन की जब हम बात करते हैं तो they have no fixed period to shed their leaves, मतलब ये क्या करते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट जो हैं आपके, इनका कोई भी फिक्स पर्टिकुलर टाइम पीरियड नहीं होता जहां पे पेड़ क्या करें, अपनी पत्तियों को शेड करते हैं। इसीलिए जिनको जब भी हम बारह महीने देखते हैं, ये हमको कैसे दिखते हैं, एवरग्रीन दिखते हैं, हमेशा हरे ही दिखते हैं, ठीक है। वहीं जब हम डेसिडियस की बात करते हैं, डेसिडियस का मतलब हिंदी में होता है पर्णपाती, है ना। तो डेसिडियस की जब हम बात करें तो इनका हमेशा एक फिक्स्ड पीरियड होता है, हमेशा क्या होता है, फिक्स्ड पीरियड होता है, ज्यादातर कहां पे, समर में, है ना, सिक्स टू एट वीक्स का, जहां पे सारे पेड़ उस पर्टिकुलर फॉरेस्ट के क्या करते हैं, अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं। Now my question comes कि वो लीव्स को शेड क्यों करते हैं। समर के टाइम पे जनरली क्या होता है कि जब जहां पे हम ये ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट जो हैं जब ये पाए जाते हैं वहां पे पानी की कंपेरेटिवली कमी होती है, ठीक है। एवरग्रीन फॉरेस्ट में हमको ज़्यादा मात्रा देखने को मिलती है वाटरफॉल की या रेनफॉल की, बट डेसिडियस वाले एरिया में कंपेरेटिवली कम मिलती है। इसीलिए ये क्या करते हैं, और समर के टाइम पे वाटर इवेपोरेशन को कम करने के लिए अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, इसलिए इनको बोला जाता है पर्णपाती one, that is mean your deciduous forest. कहाँ पाए जाते हैं ये, ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाते हैं अगेन, ठीक है। दो भागों में डिवाइड करेंगे इनको भी, वेट वेट ट्रॉपिकल डेसिडियस और ड्राई ट्रॉपिकल डेसिडियस। फिर फाइनली बातें हमारे कौन से, tropical thorn and scrubs. Thorn की बात करते हैं, यहाँ पे भी क्या होते हैं, इनके जो लीव्स होती हैं वो अपने आप को टर्न कर लेती हैं कांटा बनाने के लिए, again to reduce the rate of evaporation. वही हमको यहाँ पे सक्यूलेंट प्लांट्स देखने को मिल जाते हैं, ये लोग अपनी स्टेम में वाटर स्टोर करते हैं। कैक्टस हो गया जैसे, ऐसे प्लांट हमको देखने को मिल जाएंगे। बात करेंगे माउंटेन फॉरेस्ट के बारे में। माउंटेन फॉरेस्ट में जाते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट आते हैं, इनको ऑल्टीट्यूड के हिसाब से हमने डिवाइड कर रखा है, जैसे एल्पाइन हो गए, कॉनिफेरस हो गए, ठीक है, आपके वो ब्रॉड लीव्स वाला हो गए, एंड फाइनली मैंग्रोव्स। मैंग्रोव्स जो हैं ये हमको कहाँ पाए जाते हैं, एक ऐसे एरिया में पाए जाते हैं जहाँ पे फ्रेश वाटर भी आ रहा है और सॉल्ट वाटर भी है। मतलब जो फ्रेश वाटर जो है रिवर से आ रहा है, सिल्ट लेकर आ रहा है, और ऑफकोर्स ये बात है मड वहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट है किस चीज़ का, आपके ओशंस का। ऐसे मार्शी एरिया में क्या पाए जाएंगे, हमारे मैंग्रोव्स पाए जाएंगे। तो इंडिया में जो हमारा सुंदरबन डेल्टा है वहां पे ये मैंग्रोव फॉरेस्ट हमको क्या बोलते हैं, काफी अबंडेंस में मिल जाते हैं। तो चलिए हर एक कोई पहले देखो समझो उसका मैपिंग, ठीक है, मैपिंग समझो सबसे पहली बात। तो बात करते हैं हम ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में। एवरग्रीन फॉरेस्ट की क्या डिमांड है कि भाई साहब 200 सेंटीमीटर से ऊपर रेनफॉल होनी चाहिए। तो 200 सेंटीमीटर से ऊपर रेनफॉल कहाँ होती है हमारे, तो हमारे नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में होती है, राइट। तो मैं इसको साइड से मार्क कर देता हूं ऐसे।
है ना, ये वाला एरिया जो है। साथ ही साथ इस एरिया के अलावा भी हमको थोड़ा बहुत आपका उड़ीसा में तो आप चलो ठीक है रहने दो, वहाँ पे मैंग्रोव्स बनाएंगे, बट आपका जो ये वेस्टर्न घाट वाला एरिया है, है ना, यहाँ पे भी हमको क्या देखने को मिल जाते हैं, एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, बात करते हैं किसके बारे में, आपके अब माउंटेन फॉरेस्ट के बारे में। ये हमको माउंटेन रीजन्स में मिलता है। ठीक है, माउंटेन रीजन्स में जैसे कि हमारा ऑफकोर्स ये बात है हिमालय एरिया जो हो गया, जो आपका एक्सट्रीम नॉर्थ वाला जो हो गया एरिया, साथ साथ में कुछ सेवन सिस्टर्स में से अरुणाचल और सिक-, अ, सिक्किम जो सेवन प्लस वन है, वहाँ एरिया में हमको क्या देखने को मिल जाता है, हमको माउंटेन फॉरेस्ट देखने को मिल जाता है। तो ये कैसे हो गए, हमने इसको ऐसे डिनोट कर दिया, यहाँ पे इसको ऐसे डिनोट कर दिया। बात करते हैं हम किसके बारे में, मैंग्रोव्स के बारे में। तो मैंग्रोव्स हमको पॉकेट्स में देखने को मिलते हैं। किसमें देखने को मिलते हैं, हमको पॉकेट्स में देखने को मिलते हैं, है ना। तो आपका ये, अ, वेस्ट बंगाल उड़ीसा वाला एरिया थोड़ा बहुत, फिर आपका ये Krishna delta, sorry Godavari delta, यहाँ पे हमको थोड़ा बहुत क्या देखने को मिल जाते हैं, मैंग्रोव्स देखने को मिल जाते हैं। मैंग्रोव्स हमको सबसे ज्यादा कहाँ देखने, ये हमने इसको ऐसे डिनोट करा है, मैंग्रोव्स हमको सबसे ज्यादा कहाँ देखने मिलते हैं, लक्षद्वीप, साथ साथ Andaman and Nicobar. Andaman and Nicobar island में भी हमको क्या देखने को मिल जाते हैं, मैंग्रोव्स काफी क्वांटिटी में देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं थॉर्न फॉरेस्ट के बारे में। थॉर्न फॉरेस्ट जो है ये आपको डेजर्ट एरिया में देखने को मिलते हैं जनरली। आपके कहाँ पे, जो गुजरात वाला पार्ट है, राजस्थान वाला पार्ट है, है ना, वहां पे हमको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, साथ साथ जो सेंट्रल प्लेटू वाला, जो डेक्कन प्लेटू का जो सेंट्रल रीजन है, वहां पे भी हमको थोड़ा बहुत थॉर्न फॉरेस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आपके कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्रा और थोड़ा बहुत आपका, अ, तेलंगाना वाला एरिया, यहाँ पे भी हमको क्या देखने को मिल जाता है, थॉर्न फॉरेस्ट देखने को मिल जाते हैं, है ना। थॉर्न फॉरेस्ट हो गए। इनमें रेनफॉल जो होती है less than 70 centimetre, less than 70 centimetre में क्या होता है, हमको यहाँ पे थॉर्न फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। बाकी जितना आपका पूरा एरिया है जो बच रहा है वो है आपका क्या, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, मतलब दो सत्तर से 200 सेंटीमीटर, 70 से 200 सेंटीमीटर वाला एरिया जो है ये क्या है आपका ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट है। तो पूरा इंडिया जो ऑलमोस्ट पूरा इंडिया है, सबसे ज्यादा फॉरेस्ट अगर जो पाए जाते हैं हमारे यहाँ तो वो है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, मतलब पर्णपाती वन। अगेन ये भी अपने आप में डिफर कर जाएंगे भाई, इसको भी हम दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं, वेट और ड्राई, ठीक है। तो 100 से 200 सेंटीमीटर वाले कहाँ पे आएंगे, वेट डेसिडियस में आ जाएंगे, है ना, और वहीं सत्तर से 100 वाले किस में जाएंगे, ड्राई डेसिडियस में जाएंगे। फिर ड्राई डेसिडियस जो है अगेन आपको कहाँ पाया जाएगा, अपने सेंट्रल इंडिया के आसपास पाया जाएगा। मॉइस्ट और वेट कहाँ पाया जाएगा, थोड़ा नॉर्दर्न साइड पे पाया जाएगा, ठीक है। ये है आपका पूरा का पूरा mapping about your different types of forest in India, ठीक है। तो यहाँ पे अगर क्या होता है, जब भी आपको कोई एक मौका मिलता है इस पर्टिकुलर में से किसी का भी आंसर करने का, फॉर इंस्टेंस थ्री मार्कर में आपसे पूछ लिया जाए कि भाई माउंटेन फॉरेस्ट, ठीक है, तो प्लीज मेरे रिक्वेस्ट है सिर्फ आप नॉर्दर्न इंडिया का मैप बनाइए और वहां पे आप दिखा दीजिए क्या आपके ये माउंटेन फॉरेस्ट, ठीक है। जैसे कि फॉर इंस्टेंस अगर आपको पूछा जाता है आपके एवरग्रीन फॉरेस्ट है ना, तो आप नॉर्थ ईस्टर्न एरिया बनाइए, साथ साथ आप क्या बनाइए, दो डिफरेंट मैप में बना के आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे शो कर सकते हैं कि इसको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट को। मैपिंग स्किल्स जो होती हैं Geography में बहुत इंपॉर्टेंट होती है, मैप आपको बनाना आना चाहिए, मैप में प्रेजेंट करना आना चाहिए, क्योंकि मैप में ही क्या कर सकते हो आप, बहुत सारी इंफॉर्मेशन दे सकते हो rather than writing it into sentences, है ना। तो चलिए without any kind of further wait सबसे पहले चालू करते हैं हम किसके फॉरेस्ट के बारे में पढ़ना। सबसे पहले आता है आपके सामने evergreen. These forest are restricted to heavy rainfall area, ठीक है। वेस्टर्न घाट में आ जाता है, है ना। आइलैंड ग्रुप में आप कौन से, लक्षद्वीप का island group, Andaman and Nicobar का आइलैंड ग्रुप, ठीक है, साथ साथ असम एंड तमिलनाडु कोस्ट, यहाँ पे क्या देखने को मिल जाता है हमको, ये एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिल जाता है। प्रोमिनेंट एरिया कौन से है आपका, आ, वेस्टर्न घाट, यहाँ पे काफी डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, साथ साथ अंडमान निकोबार और आपका असम वाला एरिया, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया, यहाँ पे आपको काफी इंपॉर्टेंटली क्या देखने को मिल जाता है, एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। They are having more than 200 centimetre of rainfall with a very short dry season, thus tree reaches great heights of up to 60 meters. Since the region is warm and wet throughout the year, it has a luxuriant variant of all kinds, ठीक है। Vegetation की बहुत सारी लग्जरी वेरिएंट आपको देखने को मिल जाती है क्योंकि ये रीजन कैसा है, वार्म है और वेट है, ठीक है। There is no definite time for the trees to shed their leaves, ठीक है। So, uh, as such these forests appear green all the year round. जैसे कि मैंने बताया कि thus the name evergreen, ठीक है, कि भाई इन सब ट्रीज पे क्योंकि डाइवर्सिटी पाई जा रही है, डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रीज जो है different different type of time में अपनी लीव्स शेड करते हैं, ठीक है। इसीलिए जब ओवरऑल लुक जब हम देखा जाता है इस पर्टिकुलर फॉरेस्ट का, तो यहाँ पे क्या होता है कि इसको हमेशा एवरग्रीन ही देखा जाता है, ठीक है। कमर्शियल इंपॉर्टेंट ट्रीज जो हैं यहाँ पे वो कौन से हैं, एबनी है, महोगनी है, रोजवुड, रबड़ और चिंचोवाना। रबड़ जो है आपके साउथ में मिलेगा, नॉर्थ ईस्ट एंड नॉर्थ में नहीं मिलेगा। कॉमन एनिमल्स की बात करते हैं, elephant, monkey, lemur, deer, one horn rhinoceros, of course ये बात है असम में आपको देखने को मिल जाएगा।
Plenty of birds, bats, sloths, scorpions and snails are found in these jungles. चलिए नेक्स्ट आता है आपका ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। दो में डिवाइड करेंगे, वेट और ड्राई। वेट वो वाला रीजन होगा जहां 100 से 200 सेंटीमीटर तक की रेनफॉल हो रही है। ड्राई कैसा होगा जहां पे 70 से 100 सेंटीमीटर की रेनफॉल हो रही है, ठीक है। ऐसे हम डिवाइड कर देंगे इस पर्टिकुलर रीजन को, इससे पर्टिकुलर फॉरेस्ट को इंडिया में, ठीक है। तो there are most wide spread forest of India, they are also called the monsoon forest, ठीक है। क्या बोला जाता है इनको? मानसून फॉरेस्ट बोला जाता है। तो प्लीज एक अदर नाम है, ध्यान रखिएगा, ये एमसीक्यूज में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। Spread over the region receiving rainfall between 270 centimeters, ठीक है। Tree shed the leaves about 6 to 8 weeks in dry summer, ठीक है। On the basis of availability of water, these forests are further divided into moist and dry deciduous. Former की बात करते हैं, मतलब मॉइस्ट की बात करते हैं, तो ये 100 से, सॉरी, 200 से 100 या 100 से 200 सेंटीमीटर की रेनफॉल क्या है, रिसीव करेंगे, है ना। They therefore exist in most of the eastern part of the country. Teak is most dominant species of this forest. Teak मतलब सागौन हो गया, ठीक है। The dry deciduous are found in area having rainfall between 100 centimeter and 70, found in the rainier parts of the peninsular plateau and the plains of Bihar and Uttar Pradesh. A large part of the region has been cleared for cultivation and some parts are used for grazing. चलिए नेक्स्ट आता है आपका थॉर्न एंड स्क्रब्स। रीजन क्या हो गया, less than 70 centimetre of rainfall, ठीक है। Natural Vegetation कैसी होगी, थॉर्नी ट्रीज की होगी और बुशेस की होगी, ठीक है। North western part of the country मतलब आपका राजस्थान गुजरात वाला एरिया, ठीक है। Acacia palms, euphorbs, cacti are the main plant species. Trees are scattered and have long and penetrated roots, ठीक है। बहुत ज़्यादा गहरी जड़ें होती हैं इनकी in order to get moisture from within the soil. The stems are succulent to conserve water, ठीक है। इनकी जो लीव्स हैं मोस्टली थिक होती हैं, स्मॉल होती हैं to minimise the evaporation. The forest give away to thorn forest and scrubs in arid regions, ठीक है। These forest give way to thorn forest in the arid regions. Arid regions मतलब जहाँ पे, अ, शुष्क जो आपका वो है, अ, क्लाइमेटिक कंडीशन है। माउंटेन फॉरेस्ट पे आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टाइप है। सबसे देखो माउंटेन फॉरेस्ट हमको माउंटेनियस एरिया में देखने को मिलेगा, ठीक है। They decrease in temperature with increasing altitude, leads to corresponding changes in the vegetation. मतलब जैसे जैसे हम क्या करते जाएंगे, ऑल्टीट्यूड गेन करते जाएंगे, ऑल्टीट्यूड गेन होगा, है ना, तो इसका रिजल्ट क्या होगा, टेम्परेचर डाउन होगा। तो जैसे जैसे हम ऑल्टीट्यूड गेन करते जाएंगे टेम्परेचर कम होता जाएगा, हमको यहाँ पे different different kind of species देखने को मिलेगा। हमको यहाँ पे बेसिकली ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलेगा फॉरेस्ट का, एक फॉरेस्ट का दूसरे टाइप के फॉरेस्ट है, ठीक है। तो as such there is a succession of vegetation, जैसा कि मैंने बताया, जिसका हमको ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। आ, सबसे पहले देखते हैं वेट टेम्परेट टाइप, है ना, ये 1000 से 2000 मीटर की हाइट पे क्या पाए जाएँगे, ठीक है। एवरग्रीन ब्रॉड लीव्स होते हैं यहाँ पे, एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं यहाँ पे की फॉरेस्ट की पत्तियाँ जो होती हैं ना बहुत चौड़ी चौड़ी होती हैं, जैसे कि ओक हो गया, है ना, चेस्टनट हो गया, ये यहाँ पे काफ़ी प्रीडोमिनेंट स्पीसीज हो जाती है। जैसे बादाम का पेड़ भी हो गया, यहाँ पे ये जो बड़े चौड़े पत्ते वाले जो होते हैं ना वो वाले प्लांट्स हमको यहाँ पे पाए जाते हैं। नेक्स्ट बात आप बात करते हैं 1500 से 3000 मीटर की दूरी पे, सॉरी हाइट पे, यहाँ पे हमको टेम्परेट फॉरेस्ट देखने को मिल जाता है। क्या देखने को मिल जाता है? टेम्परेट फॉरेस्ट। पहला हो गया था हमारा क्या, वेट टेम्परेट, अब आएगा टेम्परेट, ठीक है। टेम्परेट में कौन से आते हैं आपके? कॉनिफरस ट्रीज आते हैं, जैसे कोन जैसे बने रहते हैं ना ताकि स्नोफॉल शेड हो सके उनसे, ऐसे कॉनिफरस ट्रीज आते हैं, जैसे कि pine, deodar, silver fir, spruce and cedar are found here, और काफी इंपॉर्टेंट ट्रीज ये भी कमर्शियली काफी इंपॉर्टेंट ट्रीज हो जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम तो फॉरेस्ट के ये क्या होते हैं, ये सदर्न स्लोप पे पाए जाते हैं, ठीक है। अब 3000 से ऊपर हमको क्या देखने को मिलता है? टेम्परेट ग्रासलैंड, ठीक है, टेम्परेट ग्रासलैंड, ठीक है। तो at an altitude of more than 3600 metres, ठीक है, हमको क्या देखने को मिलती है? एल्पाइन Vegetation, ठीक है। Temperate forest grassland give way to the alpine vegetation. Silver fir, junipers, pines and birches are the common trees. They get progressively stunned as they approach the snow line. Stunned मतलब छोटे होते जाते हैं, जैसे जैसे ये स्नो लाइन की ओर बढ़ते जाएँगे, स्नो लाइन मतलब हाइट की ओर बढ़ते जाएँगे, वैसे वैसे ये शॉर्ट होते जाएँगे। Ultimately through shrubs and scrubs they merge into alpine grassland. मतलब जैसे जैसे आप नीचे हाइट पे हो तो आपको बड़े बड़े पेड़ देखने को मिलेंगे, चौड़े पत्ती वाले पेड़ देखने को मिलेंगे। मिडिल सेक्शन पे आओगे तो आपको क्या देखने को मिलेंगे? कॉनिफरस ट्रीज देखने को मिलेंगे, बट शॉर्ट हाइटेड। थोड़ा सा और ऊपर जाओगे तो आपको स्क्रब्स और श्रब्स देखने को मिल जाएगा। एंड फाइनली जब आप स्नो लाइन पे पहुँच जाओगे आपको वो पूरी Vegetation कैसे ट्रांसफॉर्म होते दिखेगी, ग्रासलैंड में ट्रांसफॉर्म होती दिख जाएगी। तो they use extensively for grazing by the nomadic tribes. At higher altitude mosses and lichens are the part of tundra vegetation. और उससे ऊपर जाओगे तो मॉसेस, मोलासेस और आपको लाइकन्स देखने को मिल जाएँगे, जो कि पार्ट है किसका, आपके टुंड्रा Vegetation का। देखो यहाँ पे समझो सिंपल सी बात है, अगर मैं प्रीवियस स्लाइड पे जाऊँ तो हम एक तो बात कर रहे हैं वेट टेम्परेट पे क्या 1000 से 2000, वहीं हम यहाँ पे 1500 से 3000 की बात कर रहे हैं। तो ये क्या दिखाता है हमको, ट्रांसफॉर्मेशन दिखाता है एक पर्टिकुलर Vegetation का दूसरी Vegetation में घुलने का, या आप कह सकते हो कि उसमें मिक्स होने का। चलो मैंग्रोव फॉरेस्ट, मैंग्रोव क्या होते हैं, ये टाइडल फॉरेस्ट आते हैं जहां पे आपके कोस्ट एरिया जो होते हैं वहां पे पाए जाते हैं, टाइड से इन्फ्लुएंस होते हैं। Mud and silt get accumulated on such coast. Mud तो ऑफकोर्स ये बात है प्रेजेंट रहेगा कोस्टल एरिया पे, सिल्ट जो रहता है वो आ जाता है आपके कहां से, रिवर से, ठीक है। They are common variety with roots of the plant submerged under water.
ठीक है, इनकी रूट्स क्या होती है, अंडर वाटर होती है। गंगा पुत्रा, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा की बात करते हैं, सुंदरी ट्री यहाँ पे पाए जाते हैं, इसलिए यहाँ पे सुंदरबन इसको बोला जाता है। और ये बहुत ही हार्ड टिम्बर होता है, ड्यूरेबल होता है बोट्स वगैरह बनाने के लिए। रॉयल बंगाल टाइगर जो है यहाँ पे बहुत फेमस एनिमल है, ठीक है, ये पर्टिकुलर फॉरेस्ट में पाया जाता है, कहाँ के आपके सुंदरबन फॉरेस्ट में। चलिए ये तो हो गया आपके क्या वेजिटेशन। अब बात करते हैं थोड़ा बहुत Wildlife के बारे में। 2000 की बर्ड स्पीसीज हैं, 90,000 टाइप्स ऑफ एनिमल स्पीसीज हैं। They constitute about 13% of the world's total. जी हाँ, टोटल डाइवर्सिटी का 13% डाइवर्सिटी कहाँ रहता है, हमारे भारत देश में रहता है, ठीक है। 2546 species of fishes currently account for 12% of the world stock, ठीक है, पूरे वर्ल्ड स्टॉक का 12% इंडिया के पास है, किसका, आपके फिशेस के स्पीसीज का, ठीक है। 5 to 8% of world amphibians, reptiles and mammals. Elephants are known to be in hot wet forest of Assam, Karnataka, Kerala, ठीक है। वन हॉर्न राइनोसोरस हमको देखने को मिल जाता है कहाँ पे, आपके स्वाम्पी मार्शी एरिया में, असम के और वेस्ट बंगाल के। Wildlife प्रोटेक्शन एक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है जो कि पास होता है कहाँ आपके 1972 में, जो कि रिड्यूस करता है आपकी पोचिंग को और ऐसी चीजों को जो कि इलीगली एनिमल प्रोडक्ट में डील करती है, ठीक है। चलो, तो India is the only country that has both tigers and lions. अब देखो टाइगर्स और लायंस नेचुरली हैबिट, इनका नेचुरल हैबिटेट यहाँ पे पाया जाता है। रिसेंटली अभी क्या हुआ, चीता भी क्या कहाँ से, नामीबिया से लेकर आए कूनो आपके नेशनल पार्क में, ठीक है। तो फिलहाल के लिए फैक्ट के लिए ये है कि India is the only country in Asia बन गई है जहां पे <clears throat> both tigers और लायंस का आपका क्या बोलते हैं हैबिटेट, नेचुरल हैबिटेट जो है वो पाया जाता है। इंडिया में यहाँ आपके लायंस की बात करें तो गिर में पाई जाती है आपके गिर नेशनल पार्क में, जो कि कहाँ आपके गुजरात में है। टाइगर्स तो ऑफकोर्स सी बात है ऑल ओवर इंडिया में पाए जाते हैं। They are found in the forest of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh के पास क्या है, टाइटल है किस चीज का, टाइगर स्टेट का। फिलहाल सबसे ज्यादा टाइगर्स जो है इंडिया में कहाँ पाए जाते हैं, मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। सुंदरबन के हो गए, हिमालयन रीजन के हो गए आपके उत्तराखंड में, ठीक है। Himalayan harbours a hardy range of animals. Ladakh altitudes are a home to yak, wild ox, Tibetan antelope, bharal जो कि आपकी ब्लू शीप होती है इस टाइप की, ठीक है, wild sheep and the kiang Tibetan wild ass मतलब गधा, ठीक है। The in rivers, lakes and coastal area turtles, crocodiles and gharials are forms. घड़ियाल जो है अब हमारे इंडिया में ही बचे हैं। मध्य प्रदेश में खासकर जो नदियां हैं जैसे कि आपकी केन हो गई है ना, आ, यहाँ पे घड़ियालों को सेंचुरी बनाई गई है और घड़ियालों को प्रिजर्व करने की बात करी गई। घड़ियाल की क्या छोटी सी आ, वो होती है, स्नाउट से ही निकली हुई उसकी क्या होती है, मुंह निकला हुआ होता है, बहुत बड़ा वाइड नहीं होता, छोटा सा होता है, पतला सा और अच्छा लंबा होता है, वो होता है आपके क्या, घड़ियाल। Every species has a role to play in ecosystem, hence conservation is essential. जाहिर सी बात है, due to excessive exploitation of plant and animal resources, this ecosystem has been disturbed. About 1300 plant species are endangered. ठीक है, मतलब खतरे पे हैं ये एक्सटिंक्शन के। 20 species are already extinct. ठीक है, few animal species are also found endangered and some have become extinct. Main cause is hunting by greedy hunters for commercial purposes, pollution due to chemical and industrial waste.
ठीक है, acid deposit, introduction of alien species and reckless cutting of forest to bring land under cultivation and habitation are also responsible for the imbalance. चलो अब देखते हैं गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं इसको प्रोटेक्ट करने के। ठीक है, गवर्नमेंट के अलावा हमारी भी काफ़ी जिम्मेदारी बनती है, नो डाउट। तो यहाँ पे हमारे पूरे इंडिया में 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स पाए जाते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व्स क्या होते हैं? ये ऐसे पर्टिकुलर हॉटस्पॉट्स डाइवर्सिटी के होते हैं जिनको कंजर्व करा जाता है। मतलब ऐसे छोटे एरियाज जहाँ पे बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है, आइदर प्लांट्स की या एनिमल्स की, दोनों में से कोई भी चीज़ हो, या फिर दोनों का मिक्स भी कर दिया जाता है। ज़रूरी नहीं है कि अगर एक बायोस्फीयर रिजर्व है तो वहाँ एनिमल्स होंगे ही होंगे, हो सकता है वो इस रिजर्व इसलिए बनाया जाए उसके नेचुरल हैबिटेट को प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ की प्लांट डाइवर्सिटी के बेसिस पे। तो टोटल 18 ऐसे प्लांट बायो, सॉरी, 18 ऐसे बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाए गए हैं इंडिया में, जिसमें से कि 10 जो हैं वो इंटरनेशनली अक्लेम्ड है, <clears throat> है ना। Financial and technical assistance provide करी जा रही है बोटानिकल गार्डन को सिंस 1992। हमारे यहाँ पे बहुत सारे वेरियस प्रोजेक्ट्स लाए गए हैं एनिमल्स को बचाने के लिए, like for instance project tiger, जिसकी बदौलत हम कह सकते हैं कि भाई साहब सबसे ज़्यादा दुनिया में अगर कहीं वाइल्ड टाइगर्स पाए जाते हैं तो वो इंडिया में पाए जाते हैं। ठीक है, प्रोजेक्ट राइनो <clears throat> one आपके वन हॉर्न राइनोसोरस को प्रोटेक्ट करने के लिए। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि 2022 जो था वो एक ऐसा साल था जहां पे हमको राइनो की पोचिंग इंडिया में देखने को नहीं मिली है। Zero poaching, that is a very good achievement, one of the brilliant achievement for us कि भाई हम क्या हो रहे हैं, अवेयर हो रहे हैं इस राइनोसोरस के। देखो राइनोसोरस के जो सींग है, ठीक है, हॉर्न जो है उसका, उसके चाइनीज मेडिसिन में काफी वो होते हैं, यूजेस होते हैं, इसलिए इनकी डिमांड जो होती है बहुत ज्यादा होती है इंटरनेशनल के ब्लैक मार्केट में। ठीक है, प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है, and many other eco development project, जैसे कि प्रोजेक्ट एलिफेंट भी है हमारे पास, प्रोजेक्ट वल्चर भी है, है ना। तो दस ना, एक सौ एक national park, 553 wildlife sanctuary and zoological gardens and been set up to take care of their natural heritage. 101 national park पूरे के पूरे इंडिया में पाए जाते हैं। सबसे ज्यादा अगर बात करें तो अंडमान है और आपके मध्य प्रदेश है। ये था आपका सब बारे Wildlife के बारे में, और पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ कंक्लूड होता है about your natural vegetation and wildlife. इसी तरीके के और भी सारे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज के लिए आप बने रह सकते हैं Magnet Brains पे, जो कि आपके लिए लेकर आता है डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट, वो भी क्वालिटी के साथ 100% फ्री। आप हमारे वेरियस अदर वीडियोस देख सकते हैं कहाँ पे, हमारे वेरियस प्लेटफॉर्म्स पे, जैसे कि यूट्यूब के अलावा आप आ सकते हैं हमारे ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com या हमारे एप्लीकेशन पे Magnet Brains, जहाँ पे आपको वेरियस कोर्सेज मिलते हैं एब्सोल्युटली फ्री। यहाँ पे आपसे किसी भी टाइप का कूपन कोड या सब्सक्रिप्शन कोड बिल्कुल नहीं मांगा जाता। वेरियस कोर्सेज जैसे कि आपके एनटीएसई, सीबीएसई के ओलंपियाड, सीयूईटी, सब चीज़ें आपको मिलेगी एक ही पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे, कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं है। तो प्लीज़ हमारे रेगुलर अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाएं। अगर कुछ नया सीखा हो, कुछ डिफरेंट लगा हो, तो please do share this particular video with your friends among your circles of the school group या आपके जो आप पीयर्स हो गए, कजन्स हो गए, उस पर बिल्कुल शेयर करते रहिएगा। Give this video big thumbs up and keep following us on our social media platform as well, जैसे कि हमारा Instagram, Facebook, Telegram and Twitter पे। Till then keep watching Magnet Brains.